नमस्कार, वास्तु ज्योतिष सागर कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं रंजीत और आपकी समस्याओं का समाधान करने के लिए हमारे साथ आज भी उपस्थित हैं सुप्रसिद्ध वास्तु एवं ज्योतिष विशेषज्ञ sanjay jain जी। संजय जी, आपका हमारे इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार,
हमारे पास बहुत सारे मेल आए हैं और कई समस्याएं आई हैं, लेकिन सबसे पहले कई लोगों ने आपको धन्यवाद दिया है, वो आपको कहना चाहूँगा और सब कहते हैं कि बहुत लाभ मिला है।
धन्यवाद।
पहला मेल हमारे पास साक्षी अरोड़ा जी का है। इन्होंने जन्मतिथि भेजी है, वो है 28 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे, जन्म का समय सुबह के आठ बजकर पैंतीस मिनट, बिजनौर से मेल करती हैं। कहती हैं कि मैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ती हूँ, मेरी पढ़ाई में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है इनको पढ़ाई में। कहती हैं कि ठीक से नहीं पढ़ पाती, जब भी पढ़ने बैठती हूँ ध्यान कहीं और चला जाता है। कोई उपाय बताएं कि परीक्षा में फेल ना हूँ, पास हो जाऊँ।
साक्षी जी, आपकी पत्री के अनुसार आपको कोई ऐसा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि आप फेल हो जाएंगी। पहली बात तो ये समझ लीजिए कि आप फेल नहीं होंगी। इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप पढ़ाई छोड़ दें। मैंने कई बार देखा है कि जिनको बता दिया गया है कि हाँ जी आप फेल नहीं होंगे, तो उन्होंने पढ़ाई और छोड़ दी। उनके माँ बाप का फ़ोन आता है कि जी मेरे बच्चे पढ़ने और बंद कर दिया जी।
जी
तो लिहाजा मैं ये कहूँगा कि फ़ेल तो आप नहीं होंगे। बाकी अच्छे नंबर प्राप्त करने के लिए आपको दो छोटे-छोटे से उपाय बताता हूँ। आपको करना क्या है, अपनी किताबों के ऊपर हरे रंग का जो कवर है वो चढ़ाइए और इसके अलावा आपको सुबह-सुबह के समय पंद्रह मिनट ही भले ही आप हरी घास पे घूमें। इतना करने मात्र से आपका अच्छे अंक आएंगे और आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं होगी। और यदि आप इतना कर लेती हैं, केवल पंद्रह मिनट आप घूम लीजिए या बीस मिनट घूम लीजिए, वो आपकी मर्जी पे है। इतना कर लेती हैं तो आपको स्टार्स की पोजीशन आपकी बहुत अच्छी है, निश्चित रूप से आप पास होंगी और बहुत अच्छे नंबर आने के लिए आपको ये उपाय करने पड़ेंगे।
जी बिल्कुल सर, आपने कहा कि साक्षी जी घास पर चले सुबह सुबह, लेकिन सर इनके तो, इनका तो पढ़ाई में मन ही नहीं लग रहा है, आ, और आपने कहा कि घास पर चलें, जवाब कुछ अटपटा सा लग रहा है सर।
<laughs> ठीक है आपकी बात रंजीत जी।
जी
जैसे आप बोल रहे हैं कि ये हमारे पास बहुत से दर्शकों का आता है, मेल भी आती है कि जी कुछ अटपटे से उपाय हैं, बाकी सबके पीछे कोई ना कोई लॉजिक होता है।
जी।
इस उपाय के पीछे लॉजिक है कि बुध इनका थोड़ा सा सा कमज़ोर है, अच्छी पोजीशन में है, कमज़ोर है।
जी।
उसको बल देने के लिए अगर ये हरी घास पे चलें, एक तो उसको उससे रिलेटेड इनको दो फायदे होंगे। एक तो उनका स्वास्थ्य ठीक रहेगा, ये जो नेगेटिव विचार है ये ख़त्म हो जाएंगे। दूसरी चीज़, ये पास इनको निश्चित रूप से होना है। बहुत अच्छे अंक लाने के लिए ही मैंने कहा है कि ये केवल इतना करें, इससे इनको सुबह सुबह जब फ्रेश हवा में घूमेंगी तो कुछ तो वैसे भी और वैसे भी इनके जो स्टार्स की पोजीशन है बुध की, वो बढ़िया हो जाएगी और निश्चित रूप से ही बहुत अच्छे अंक लाएंगी। मुझे लगता है कि इनकी फ़र्स्ट डिवीज़न भी कहीं नहीं गई।
जी बिल्कुल साक्षी जी आपकी प्रथम श्रेणी में आने की संभावनाएँ हैं, तो जो फिर उपाय बताए गए हैं उसका कीजिए पालन, निसंदेह आप बहुत अच्छे अंक को प्राप्त कर सकेंगी। सर अगला मेल हमारे पास अंजू अग्रवाल जी का आया है। ये अपनों इन्होंने जो अपनी जन्मतिथि भेजी है वो है 21 अगस्त उन्नीस सौ बयासी और जन्म का समय सुबह के नौ बजकर दस मिनट पर मुरादाबाद से मेल करती हैं। कहती हैं मैं अपने विरोधियों से बहुत परेशान आ चुकी हूँ, बहुत कोशिश करती हूँ फिर भी वो मेरा कुछ ना कुछ नुकसान कर देते हैं, मेरे मित्र भी मेरे पीछे पड़े हुए रहते हैं, क्या करें कि इन सब से छुटकारा मिले?
रंजीत जी, जैसे कि मैंने पीछे भी एक बार बोला था आपसे कि कई बार क्या होता है कि पत्री में कसूर किसी भी मित्र का नहीं होता, हर व्यक्ति इनसे विरोध करे ऐसा नहीं होता। कहीं ना कहीं इनकी बोलचाल में, भाषा में या प्रेजेंटेशन में कहीं ना कहीं कमी आ रही है। इनको एक बहुत छोटा सा उपाय बताता हूँ कि एक तो ये सबके सामने किसी के पास भी जाएं तो अपने आप को कमज़ोर ना समझें। दूसरी चीज़ ये है कि सुबह उठते ही, जैसे ही सुबह इनको जागते हैं, सुबह उठते ही इनको अपने भगवान का नाम लें, जिसको भी ये इष्ट मानते हैं उनका नाम लें, उनको नमस्कार करें और साथ में उनसे प्रार्थना करें कि जितने मेरे विरोधी हैं इन सबको सद्बुद्धि दे। इतना करने मात्र से केवल ग्यारह दिन करना है, उसके बाद भी कर सकती हैं, बाकी केवल ग्यारह दिन लगातार करना है। इनकी जो मित्र मंडली है, जिसको भी ये अपना मित्र बनाना चाहते हैं, वो मित्र बन जाएंगे और दुश्मन इनके पास भी नहीं आएंगे और इनके दुश्मनी वैसे भी ख़त्म हो जाएगी। जिनका ये विरोध करती हैं या ये विरोध इनका करते हैं वो ख़त्म हो जाएगा।
बिल्कुल, आपने सर जो उपाय बताए कि 11 दिन तक अपने भगवान से कहें कि जो इनके विरोधी हैं उनको सद्बुद्धि दे, कोई पर्टिकुलर भगवान अपने इष्ट देव की या किस किसी की वंदना कर सकती हैं?
किसी भी जिनको भी ये मानती हैं, मैं इसमें कोई ये नहीं कहूँगा, जिनको भी ये मानती हैं कोई भी भगवान को, उनको नाम लें सुबह सुबह और बस थोड़ा सा प्रार्थना करें कि उन लोगों को सद्बुद्धि दें। सद्बुद्धि या तो उनको तो मिली हुई है, इनको भी मिल जाएगी, पॉजिटिव सोचेंगी सही। केवल ग्यारह दिन मैंने इसलिए बोला क्योंकि इलेवेंथ हाउस ज्योतिष में वो इच्छाओं की पूर्ति का होता है। तो ग्यारह दिन ये लगातार करें, उसके बाद जब चाहें करें या नहीं करें, इनकी मर्जी है, कोई बंधन में नहीं बंधे। इतना करने मात्र से इनको निश्चित रूप से परिवर्तन आएगा।
जी बिल्कुल। तो अंजू अग्रवाल जी, देखा आपने 11 दिन प्रभु से विनती करनी है कि आपके विरोधियों को सद्बुद्धि दें, आपके जो विरोधी हैं वो भी आपके तरफ हो जाएंगे। आ, सर अगला मेल हमारे पास आशीष गुप्ता जी के यहाँ से आया है। आ, इन्होंने जन्मतिथि भेजी है वो है 10 जून उन्नीस सौ इकहत्तर, समय है आ, रात्रि बारह बजकर दस मिनट पर। मुजफ्फरनगर से मेल करते हैं। कहते हैं मैं एक केमिकल बनाने की फैक्ट्री है मेरी और एक कपड़े की फैक्ट्री भी है। कपड़े की फैक्ट्री तो ठीक है परंतु केमिकल फैक्ट्री बंद हो गई है, कोई उपाय बताएं कि ये फैक्ट्री फिर से शुरू हो जाए।
आशीष जी, आपकी स्टार्स की पोजीशन अच्छी है, इसमें कोई बहुत बड़ी कमी नहीं है। अगर आपकी कमी ज़्यादा होती तो कपड़े की फैक्ट्री भी बंद हो जाती। आप ये सोचिए, आपकी जो केमिकल की फैक्ट्री बंद हुई है उसके अंदर कुछ हो सकता है कि कुछ देखने के बाद ही मालूम होगा कि वास्तु का क्या दोष है या क्या नहीं है। बाकी आपको करना एक छोटा सा उपाय है जिससे फैक्ट्री तो आपकी चालू निश्चित रूप से एक महीने के अंदर अंदर हो जाएगी। आपको अपनी जो कपड़े की फैक्ट्री है इनके कर्मचारियों को ले जा करके वहाँ की साफ़ सफाई कराइए और वहाँ के जो कर्मचारी हैं उनमें से कोई भी सीनियर स्टाफ हो कोई भी हो उसको उधर ट्रांसफ़र कर दीजिए। आपकी कपड़े की फैक्ट्री के साथ साथ केमिकल की फैक्ट्री भी चालू हो जाएगी। और शनिवार बोलिए, सात शनिवार को आपको तेल का दीपक अपनी जो बंद फैक्ट्री है इसमें जलाना है। थोड़ा कर्मचारियों को या भिखारियों को या किसी को भी जो भी आप उचित समझें उनको मीठा बांटें। इतना करने मात्र से आपका कारखाना चल पड़ेगा और अच्छा चलेगा। ये बिल्कुल निश्चित रूप से आप जानिए कि ये जब कपड़े की फैक्ट्री चल रही है तो ये भी चलेगी।
जी बिल्कुल सर, आपने इन्हें कहा कि जो बंद फैक्ट्री है उसमें सात दिन तक दिए जलाएं, तेल के दिए जलाएं। क्या अगर सपोज that अगर कुछ परेशानी या कुछ विघ्न बाधा हो जाए और वो कंटिन्यूटी ना बन पाए तो वैसी स्थिति में ये क्या कर सकते?
इनके स्टार्स की पोजीशन अच्छी है और एक फैक्ट्री इनकी चल रही है, लिहाजा जो दूसरी वाली फैक्ट्री है उसके अंदर, क्योंकि हमें इधर की जो कर्मचारी हैं इनका भाग्य से हमें दूसरी फैक्ट्री को चलाना है, किसी भी वजह से ये नहीं हो, तो इसीलिए मैंने बोला कि इस फैक्ट्री के जो भी कर्मचारी हैं उनको एक बार ले जा कर के वहाँ पे साफ़ सफाई करा दीजिए।
जी।
और दूसरा, यहाँ का कोई भी जो हेड हो या कोई भी स्टाफ का आदमी हो उसे वहाँ का इंचार्ज बना दीजिए। वहाँ का इंचार्ज बना दीजिए क्योंकि इधर के व्यक्ति की जो पोजीशन है स्टार्स की वो अच्छी है, वो उधर जाते ही वो उस फैक्ट्री की भी अच्छी हो जाएगी और वो भी चल पड़ेगी।
जी बिल्कुल, यानी कहीं ना कहीं वर्कर्स के स्टार्स भी जिम्मेदार हैं उसके बंद और चलने में।
बिल्कुल बिल्कुल, ये अभी बहुत से लोग नहीं समझते हैं इस बात को। ये सोचते हैं कि मालिक लोग या कोई भी कि केवल हम ही एक काम कर रहे हैं। यदि कोई काम चल रहा है किसी भी व्यक्ति का, उसमें स्टाफ का, खुद का, उनका और भी किसी जो वहाँ के लोग उनसे जुड़े हुए हैं, यहाँ तक कि मैं तो कहूँगा कि दर्शकों का भी उनका हाथ है कि उसको किसी भी तरीके से उसको अच्छा करने के लिए या बुरा करने के लिए।
जी बिल्कुल अ, सर, बहुत अच्छी बात आपने कही। तो आशीष गुप्ता जी, आपने देखा कि क्या करना है आपको। सात दिन जो कंपनी बंद हो चुके हैं उसमें दिए जलाने हैं और जो आपके वर्कर्स हैं वो भी जिम्मेदार हैं आपकी सफलता के लिए, तो उनका भी रखना है ध्यान, क्योंकि कहीं ना कहीं उनका भाग्य भी जुड़ा है आपके भाग्य से। तो जो उपाय बताए गए हैं उसका कीजिए पालन। लेकिन अभी समय इशारा कर रहा है एक छोटे से अल्प विराम के लिए, तुरंत हाजिर होते हैं। आप देखते रहिए भक्ति से परिपूर्ण हमारा कलश टीवी।
सभी प्रकार के आर्टिफिशियल ज्वेलर्स के निर्माता एवं विक्रेता Raj artificial jewellers Meerut. Corporate inquiry के लिए संपर्क करें Saurabh Jain zero nine three five eight zero seven double five two one, zero nine three one nine one three zero eight double zero. छोटे से अल्पविराम के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस खास कार्यक्रम वास्तु ज्योतिष सागर में। जी हाँ, कार्यक्रम को आगे बढ़ाने से पहले हम आपको बता दें कि आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं sanjay jain जी के नंबर्स। आप इस पर कांटेक्ट करके अपनी समस्याओं का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। समस्या चाहे कुछ भी हो, बस आपने एक कॉल करनी है, उसका एक सरल सा उपाय आपको बताया जाएगा। ना कोई विशेष परिश्रम करने की जरूरत है, ना ही कोई व्रत, ना कोई विधि, ना कोई तपस्या करने की जरूरत है। रोजमर्रा के जीवन में जो हम करते हैं उसी से एक सरल सा उपाय आपको बताया जाएगा और आपकी समस्याएं हो जाएंगी उड़न छू। चलिए अगला मेल ले लेते हैं, आप ही के द्वारा भेजे गए हैं कि क्या है वो समस्या और क्या हो सकता है उसका सरल सा उपाय। सर, हमारे पास सुनील शर्मा जी के यहाँ से मेल आया है और इन्होंने जो जन्मतिथि भेजी है वो 12 मई 1975 है। जन्म का समय दोपहर के एक बजकर दस मिनट। सहारनपुर से मेल करते हैं, कहते हैं मेरी साड़ियों की दुकान है, आ, कार्य ठीक से नहीं चल रहा है, कोई उपाय बताएं कि ग्राहकों की संख्या बढ़ जाए।
सुनील शर्मा जी, सहारनपुर में आपकी दुकान है, बहुत अच्छा सहारनपुर में आपका काम चलना चाहिए। मुझे लगता है आपको करना क्या है कि थोड़ा सा व्यापार व्यवहार आपको अपने ग्राहकों के प्रति मीठा रखना है। सुबह के समय, क्योंकि आपकी दुकान इससे पहले जो अभी आप बोल रहे हैं कि मंदा है या कुछ कम काम चल रहा है, इससे पहले बहुत अच्छा काम चल रहा था, ऐसा आपकी जन्मपत्री कुछ बताती है। थोड़ा सा व्यवहार में सुधार कीजिए और अपने आने वाले जो पहले दो तीन क्लाइंट हैं, जो भी आपके दो तीन ग्राहक हैं, उनके लिए आप दुकान खोलने के बाद थोड़ा मिठाई का कोई भी चीज़, चाहे पताशे हों, चाहे कोई बूंदी के सब लड्डू वगैरह हों, या कोई भी चीज़ जो भी आप चाहें, वो आप अपने दुकान खोलने के तुरंत बाद वो आप जो भी आपके पहले जो दूसरे क्लाइंट आएँ उनको आप सर्व कीजिए, बोलिए कि ये प्रसाद है या ये कोई भी बोलिए, उनको आप दीजिए। इतना करने मात्र से आपको निश्चित रूप से बहुत जल्दी विद इन सेवन डेज़ आपका कार्य बहुत अच्छी प्रगति पर आ जाएगा, क्योंकि इस समय जो योग बने हुए हैं वो बहुत अच्छे बने हुए हैं और विशेष कोई और उपाय आपको करने की आवश्यकता नहीं है।
जी आ, बिल्कुल। तो सुनील शर्मा जी, आपने देखा कि विशेष उपाय करने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा ध्यान और थोड़ा सा अपने ग्राहकों का रखें ख्याल, आपकी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। सर, हमारे पास अगला मेल आ, कमला जैन जी के यहाँ से आया है। इन्होंने जो अपनी जन्मतिथि बताई है वो है 1 अगस्त उन्नीस सौ चौंसठ, जन्म का समय शाम के पाँच बजकर नौ मिनट, दिल्ली से मेल करती हैं। कहती हैं बहुत डॉक्टर्स को दिखाया फिर भी तबीयत ठीक नहीं रहती, कुछ भी जो जांच इन्होंने कराया उसमें कुछ नहीं निकला है, कोई उपाय बताएं ताकि ये स्वास्थ्य लाभ उठा सके।
कमला जी, जैसे कि आपने, मैं पत्री देख रहा हूँ आपकी, इसके अंदर आपको कोई बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मुझे लगता है आपकी बार जो भी डॉक्टर आप की दवाई लेंगे उससे ही आराम आना शुरू हो जाएगा। आपको भगवान नेमीनाथ का स्मरण करना है और यदि कोई छोटी मोटी जाप यदि आप कर सकती हैं तो आपको इजी हो, कोई दिक्कत ना हो, तो एक बार कोई भी माला छोटी सी, जो चाहे वो एक बार या तीन बार ही बोला जाए, वो आप पढ़ लीजिए और भगवान नेमीनाथ का स्मरण कीजिए। इसके अलावा सात दिन मंदिर में गोला चढ़ा दीजिए। निश्चित रूप से आप जानिए कि आपकी जो ये बीमारी है ये निकल जाएगी। बच्चों से, यानी आपका कोई लड़का है यदि, तो उनसे, लड़के से विशेषकर आपको प्यार करना चाहिए और उनको किसी भी बात पे बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ ना करें, मतलब उनको आलोचना ना करें। इतना करने मात्र से आपको निश्चित रूप से लाभ होना शुरू हो जाएगा।
जी आ, बिल्कुल सर, आपने कहा कि एक छोटी सी माला कर लें, तो कोई खास मंत्र है जिसका ये जाप कर सकते?
कोई मंत्र नहीं है, भगवान नेमीनाथ का स्मरण करने का लिए माला भी करना चाहे करना, क्योंकि ये थोड़ा बुजुर्ग हैं इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये करती होंगी थोड़ा बहुत, मतलब लिहाजा इनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बस स्मरण कर लें और उतने मात्र से इनका आराम आना शुरू हो जाएगा। और बेसिकली इनको लड़के मैंने अभी तक जो पिछले प्रोग्रामों में आपको बताया है उसमें आमतौर पे ये बताया जाता है कि मतलब लड़की को आप गिफ्ट दीजिए या पति को दीजिए या किसी को, इनकी पत्री में लड़के से संबंध सुधारने से, उसको खुश रखने से, अपने हाथ से खाना खिलाने से या किसी भी तरीके से जो उसको उसकी बात को क्रिटिसाइज़ ना करने से इनका ग्रह जो है वो ठीक हो जाएगा और इनके जो पॉजिटिविटी है।